madhya pradesh में कांग्रेस के प्रदेश के मुखिया यानी PCC चीफ को लेकर लगातार नए नए नाटकीय मोड़ आ रहे हैं। 2 दिन पहले दिग्गी गुट के नेता पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह के बंगले पर जमा हुए थे और तब से ये कयास लगाए जा रहे थे कि अजय सिंह या Digvijay सिंह PCC चीफ के लिए दावेदार हैं। इसके बाद शुक्रवार को ये भी जानकारी आई कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने वरिष्ठ नेताओं के सामने PCC चीफ बनने के लिए दावेदारी पेश की है। वहीं सिंधिया समर्थक सिंधिया के पक्ष में लामबंद होने लगे हैं। इन सब बातों के बीच अब जानकारी आ रही है कि Digvijay सिंह ने PCC चीफ बनने से इनकार कर दिया है। हालांकि सूत्रों के मुताबिक दिग्गी राजा ने साफ तौर पर तो मना नहीं किया बल्कि ये कहा कि PCC चीफ का पद अभी खाली नहीं है, यानी कमलनाथ अभी PCC चीफ हैं और अभी कोई जल्दी नहीं है। वैसे अगर Digvijay सिंह PCC चीफ नहीं बनते हैं तो ज्योतिरादित्य सिंधिया ही इस पद के तगड़े दावेदार हैं। लेकिन जैसा कि पार्टी के वरिष्ठ नेता सुरेश पचौरी भी कह रहे हैं कि आखिर फैसला सोनिया गांधी के हाथ में है और कहा जा रहा है कि कमलनाथ की सहमति से सोनिया गांधी की पसंद का व्यक्ति ही mp PCC चीफ बनेगा।